हेलो फ्रेंड्स, मैं अंकुर सोलंकी स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आया हूं ssc, UP triple S C, UPP, RRB और कॉम्पिटिटिव exam से जो IMPORTANT QUESTION जो आ चुके हैं वो क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, पिछला प्रश्न मैंने पूछा था पिछले सीरीज में जो मैंने अपलोड कर दी है वीडियो, वो देख सकते हैं आप। उसमें क्वेश्चन पूछा था प्राचीनतम सिक्कों को क्या कहा जाता है, तो उसका सही उत्तर हो जाएगा प्राचीनतम सिक्कों को आहत सिक्के कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आहत सिक्के कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, हाथी गुफा अभिलेख का संबंध किस राजा से है? आपके सामने ऑप्शन है रुद्रदामन, खारवेल, समुद्रगुप्त या अशोक। आपको सही उत्तर बताना है, हाथी गुफा अभिलेख का संबंध किस राजा से है। सही उत्तर बताइए, कुछ समय आपको दिया जा रहा है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, हाथी गुफा अभिलेख का संबंध खारवेल से है। किससे है? खारवेल से। ये खारवेल एक सौ तिरानवे ईसा पूर्व में कलिंग का राजा बना था, जो वर्तमान में उड़ीसा के नाम से जाना जाता है। ये जैन धर्म का अनुयायी था और इसने हाथी गुफा जो भुवनेश्वर के निकट उदयगिरि पहाड़ियों में है उसमें इसने अभिलेखों का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, प्रयाग स्तंभ अभिलेख का संबंध किस राजा से है? जो प्रयाग स्तंभ अभिलेख है उसका संबंध किस राजा से है? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, रुद्रदामन या अजातशत्रु। सही उत्तर आपको बताना है, कुछ समय आपको दिया जा रहा है, सही उत्तर बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, प्रयाग स्तंभ अभिलेख का संबंध समुद्रगुप्त से है। किससे है? समुद्रगुप्त से। कौशाम्बी से समुद्रगुप्त प्रयाग स्तंभ को प्रयाग लाया और इसे किसने बनवाया था? जो प्रयाग स्तंभ है इसे अशोक ने बनवाया था। और जो समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हर्षण थे उन्होंने इस पर प्रयाग प्रशस्ति खुदवाया था। इस पर जागीर के तख्त पर बैठने का भी लेख है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तों, सर्वप्रथम सिक्कों पर लेख लिखने का कार्य किसने किया? गुप्तों ने, मौर्यों ने, यवनों ने या इनमें से कोई नहीं? सिक्कों पर लेख लिखने का कार्य किसने किया? कुछ समय आपको दिया जा रहा है, जल्दी उत्तर बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, सर्वप्रथम सिक्कों पर लेख लिखने का कार्य यवनों ने किया था। किसने किया था? यवनों ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, गर्ताबास के साक्ष्य कहाँ मिले हैं? गर्ताबास के साक्ष्य कहाँ मिले हैं? ऑप्शन आपके सामने है, बुर्जहोम जो जम्मू कश्मीर में स्थित है, चेचर बिहार में स्थित है, लोथल गुजरात में स्थित है, रोपड़ पंजाब में स्थित है। इन ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा आंसर सही होगा, बुर्जहोम, चेचर, लोथल या रोपड़। सही उत्तर बताइए दोस्तों। तो आपका सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों, गर्तावास के साक्ष्य बुर्जहोम से मिले हैं, जो जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में स्थित है। आपको ये भी याद रखना है दोस्तों, ये चेचर कहाँ पर स्थित है? बिहार में है। रोपड़ कहाँ है? पंजाब में है। लोथल गुजरात में है और बुर्जहोम जम्मू कश्मीर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, उत्तर वैदिक काल के लोगों ने किस धातु की खोज की? उत्तर वैदिक काल के लोगों ने किस धातु की खोज की? ऑप्शन आपके सामने है, लोहा, कांसा, तांबा या चांदी। सही उत्तर आपको बताना है, कुछ समय आपको दिया जा रहा है।
तो आपका सही उत्तर हो जाएगा उत्तर वैदिक काल के लोगों ने लोहा की खोज की। किस की खोज की? लोहा की खोज की। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, निम्न में से किसे धर्मशास्त्र कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है वेद, पुराण, गीता या स्मृति। धर्मशास्त्र किसे कहते हैं? सही उत्तर आपको बताना है, कुछ समय आपको दिया जा रहा है। तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर धर्मशास्त्र स्मृति को कहते हैं। किसे कहते हैं? स्मृति को कहते हैं। स्मृति में सबसे फेमस प्रसिद्ध मनु स्मृति है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, ब्रह्म विद्या का संबंध किस साहित्य से है? ब्रह्म विद्या का संबंध किस साहित्य से है? वेद, उपनिषद, स्मृति या पुराण। आपको ऑप्शन दिए जा चुके हैं, सही उत्तर बताइए। कुछ समय आपको दिया जा रहा है, ब्रह्म विद्या का संबंध किससे है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ब्रह्म विद्या का संबंध पुराण से है। किससे है? पुराण से है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, न्याय दर्शन का प्रवर्तक किसे माना जाता है? कपिल, पतंजलि, जैमिनी या गौतम। न्याय दर्शन का प्रवर्तक किसे माना जाता है? कपिल को, पतंजलि को, जैमिनी को या गौतम को? सही उत्तर आपको बताना है, कुछ समय आपको दिया जा रहा है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों न्याय दर्शन का प्रवर्तक यहाँ पर गौतम ऋषि को माना जाता है। किसे माना जाता है? गौतम ऋषि को। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन आपके सामने है राजगीर जो बिहार में है, सारनाथ, वैशाली, कुशीनगर। आपको सही उत्तर बताना है, कुछ समय आपको दिया जा रहा है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर महावीर का जन्म वैशाली बिहार में हुआ था। कहाँ हुआ था? वैशाली बिहार में। दोस्तों आपको ये भी याद रखना है, राजगीर कहाँ है? बिहार में है, सारनाथ उत्तर प्रदेश में है, कुशीनगर उत्तर प्रदेश में है। महावीर का जन्म वैशाली बिहार में हुआ था, जो गया के समीप है। माता त्रिशला इनकी माता थी और इनकी पुत्री का नाम प्रियदर्शना था, इनकी पत्नी का नाम यशोदा था। महावीर स्वामी का जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में कुंडल ग्राम में हुआ था, वैशाली के कुंडल ग्राम में हुआ था। इनके बचपन का नाम वर्धमान था। ये चौबीसवें तीर्थंकर थे जैन धर्म के और तीस वर्ष की आयु में इन्होंने गृह त्याग किया था। इनके दामाद का नाम जमाली था, इनकी पुत्री प्रियदर्शना थी, उसके पति थे ये जमाली और यही जमाली इनके पहले शिष्य भी बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, स्यादवाद किस धर्म का मूल आधार है? स्यादवाद किस धर्म का मूल आधार है? ऑप्शन आपके सामने है, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, शैव धर्म या भागवत धर्म। सही उत्तर बताना है दोस्तों, स्यादवाद किस धर्म का मूल आधार है? सही उत्तर बताइए दोस्तों।
तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों सयादवाद जैन धर्म का मूल आधार है। किसका? जैन धर्म का मूल आधार है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित हुई थी? सारनाथ, पाटलिपुत्र, वल्लभी या श्रवणबेलगोला? आपको सही उत्तर बताना है, प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित हुई थी? कुछ समय आपको दिया जा रहा है, जल्दी उत्तर बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, प्रथम जैन संगीति पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी, जिसे वर्तमान में पटना कहते हैं और ये बिहार की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया? अपना उपदेश किस भाषा में महावीर ने दिया? सही उत्तर आपको बताना है, ऑप्शन देख लेते हैं, प्राकृत, संस्कृत, हिंदी या द्रविड़। सही उत्तर बताइए, ऑप्शन आपके सामने है। महावीर स्वामी ने किस भाषा में अपना उपदेश दिया? कुछ समय आपको दिया रहा है, जल्दी उत्तर बताइए। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर महावीर स्वामी ने प्राकृत भाषा में अपना उपदेश दिया। कौन सी भाषा में? प्राकृत भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए? ऑप्शन पाली, संस्कृत, द्रविड़ या इन सभी में। सही उत्तर आपको बताना है, महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए। कुछ समय आपको दिया जा रहा है, जल्दी उत्तर बताइए। आपका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश पाली भाषा में दिए। किसमें दिए? पाली भाषा, जो जन सामान्य की भाषा थी उसमें उन्होंने अपने उपदेश दिए। महावीर को निर्वाण की प्राप्ति कहाँ हुई? जो महावीर थे उन्हें निर्वाण की प्राप्ति कहाँ हुई? ऑप्शन आपके सामने है, पावापुरी, कुंडग्राम, वैशाली या कुशीनगर। सही उत्तर आपको बताना है, कुछ समय आपको दिया जा रहा है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, महावीर स्वामी को निर्वाण की प्राप्ति पावापुरी में हुई। कहाँ हुई? पावापुरी में हुई। ये बिहार में नालंदा के समीप है। कहाँ है ये? नालंदा के समीप पावापुरी जो है। और इनकी मृत्यु कब हुई थी? महावीर स्वामी की मृत्यु 527 ईसा पूर्व में हुई थी। कब हुई थी? 527 ईसा पूर्व में। जन्म इनका 599 ईस्वी पूर्व में हुआ और मृत्यु 527 ईस्वी पूर्व में पावापुरी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। गौतम बुद्ध ने सांसारिक दुखों के बारे में कितने आर्य सत्य बताए हैं? ऑप्शन आपके सामने है तीन, चार, आठ या पाँच। सही उत्तर आपको बताना है, कुछ समय आपको दिया जा रहा है, जल्दी उत्तर बताइए दोस्तों। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा गौतम बुद्ध ने सांसारिक दुखों के बारे में चार आर्य सत्य बताए हैं। कितने आर्य सत्य बताए हैं? चार आर्य सत्य बताए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, गौतम गौतम बुद्ध की जीवन कहानियों का वर्णन किसमें है? ऑप्शन आपके सामने है, जातक कथा, त्रिपिटक, बुद्ध संहिता या जातक कथा, त्रिपिटक दोनों, आ व दोनों। सही उत्तर आपको बताना है, कुछ समय आपको दिया जा रहा है।
तो आपका सही उत्तर हो जाएगा गौतम बुद्ध की जीवन कहानियों का वर्णन जातक कथा में है। जातक कथा में क्या है दोस्तों? गौतम बुद्ध के जितने जन्म हुए हैं तो उनका संकलन उसमें है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। सोलह महाजनपदों के बारे में किस ग्रंथ से जानकारी मिलती है? ऑप्शन अंगुत्तर निकाय, महावस्तु, जातक या महावंश। सोलह महाजनपदों के बारे में किस ग्रंथ से जानकारी मिलती है? ऑप्शन आपके सामने है, सही उत्तर बताइए। तो यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा सोलह महाजनपदों के बारे में अंगुत्तर निकाय से जानकारी मिलती है। किससे मिलती है? अंगुत्तर निकाय से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन या नंद। आपको सही उत्तर बताना है दोस्तों। तो आपका सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों, हर्यक वंश के जो शासक थे वो थे अजातशत्रु, जिन्हें कुणिक कहा जाता है। इन्हें कुणिक क्यों कहा जाता था दोस्तों? कुणिक इसलिए कहा जाता था क्योंकि उन्होंने अपने पिता बिंबिसार को मारकर गद्दी प्राप्त की थी। ये गद्दी पर चार सौ बानवे ईसा पूर्व में बैठे और इनके पुत्र का क्या नाम था? इनके पुत्र का नाम उदयन था और इनके पिता बिंबिसार थे, जिनकी इन्होंने हत्या कर दी थी, इस वजह से इन्हें कुणिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। अवंती को मगध में मिलाने का श्रेय किस शासक को है? ऑप्शन आपके सामने है, उदयन, कालाशोक, शिशुनाग या अनंत। आपको सही उत्तर बताना है दोस्तों, अवंती को मगध में किसने मिलाया था? कुछ समय आपको दिया जा रहा है, जल्दी उत्तर बताइए। तो आपका सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा, अवंती को शिशुनाग ने अवध में मिलाया था। शिशुनाग चार सौ बारह ईस्वी में मगध की गद्दी पर बैठा था और इसी ने शिशुनाग वंश की शुरुआत की थी। इसी को शिशुनाग वंश का संस्थापक माना जाता है। इसके पुत्र का नाम कालाशोक था और जो कालाशोक था इसी ने पाटलिपुत्र में दूसरी बौद्ध संगति कराई थी। तो आज यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है, कालाशोक की राजधानी कहाँ थी? ध्यान से सुनिए, कालाशोक की राजधानी कहाँ थी? ऑप्शन ए वैशाली, राजगृह, चंपा, पाटलिपुत्र। अपना ये आंसर कमेंट में बताना, जब वीडियो एंड हो जाएगी उसके बाद कमेंट में आप आंसर इसका बताना। तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for support.